गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। स्वागत है आप सभी का मेरे इस वीडियो में। सो स्टूडेंट्स, आज अपना है चैप्टर नंबर फोर और चैप्टर नंबर फोर में आज हम पढ़ेंगे कि कानून क्या होते हैं, ये किसको द्वारा बनाए जाते हैं, ये कहाँ पर लागू होते हैं और ये कहाँ पर बनते हैं। तो आइए पढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अपनी जो बुक्स है वो मार्केट में आ चुकी है, तो आप एट्थ क्लास की बुक्स मार्केट से परचेस कर लें, तभी अपन जो चैप्टर है वो अच्छे से पढ़ पाएंगे। तो चलिए अपन चैप्टर की ओर चलते हैं। आप कुछ कानूनों से परिचित होंगे, शायद आपको शादी की उम्र सीमा या मताधिकार की उम्र सीमा का पता होगा। संभव है आप संपत्ति और खरीदने बेचने के कानून को भी जानते हो। अभी तक आप यह जान चुके हैं कि कानून बनाने का जिम्मा संसद का होता है। क्या ये कानून सभी पर लागू होते हैं? नए कानून किस तरह अस्तित्व में आते हैं? क्या कोई कानून लोकप्रिय या विवादास्पद भी होता है? नागरिक के नाते हमें ऐसी परिस्थितियों में क्या करना चाहिए? तो आइए इसके बारे में और आगे पढ़ते हैं। क्या कानून सब पर लागू होते हैं? आइए हम देखते हैं। इस स्थिति को पढ़ें और उसके नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। एक सरकारी अधिकारी के बेटे को जिला अदालत ने दस साल की सज़ा सुनाई है। इस वजह से वह सरकारी अधिकारी अपने बेटे को भाग निकलने में मदद करता है। क्या आपको लगता है कि उस सरकारी अधिकारी से ने सही काम किया है? क्या उसके बेटे को केवल इसलिए कानून में से माफ़ी मिलनी चाहिए कि उसका बेटा आर्थिक और राजनीतिक रूप से बहुत ताकतवर है? यह सीधे सीधे कानून के उल्लंघन का मामला है। जैसा कि आप इकाई में एक में पढ़ चुके हैं, राष्ट्रवादियों के बीच इस बात पर पूरी सहमति थी कि स्वतंत्र भारत में सत्ता के मनमाने इस्तेमाल की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। इसलिए उन्होंने संविधान में कई ऐसे प्रावधान जोड़े जो कानून पर आधारित शासन की स्थापना के लिए ज़रूरी थे। इसमें बहुत महत्वपूर्ण प्रावधान यह था कि स्वतंत्र भारत में सभी लोग कानून की नज़र में बराबर होंगे। हमारा कानून धर्म, जाति और लिंग के आधार पर लोगों के बीच कोई भेदभाव नहीं करता। कानून के शासन का मतलब है कि सभी कानून देश के लिए, देश के सभी नागरिकों पर समान रूप से लागू होते हैं। कानून के ऊपर कोई व्यक्ति नहीं है, चाहे वह सरकारी अधिकारी हो या धन्ना सेठ हो या यहाँ तक कि कोई राष्ट्रपति ही क्यों ना हो। किसी भी अपराध या कानून के उल्लंघन की एक निश्चित सज़ा होती है। सज़ा तक पहुँचने की भी एक तय प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति का अपराध साबित किया जाता है। लेकिन क्या हमेशा से ऐसा ही था? प्राचीन भारत में असंख्य स्थानीय कानून थे। अक्सर एक जैसे मामले में कई तरह के स्थानीय कानून लागू होते थे। विभिन्न समुदाय इन कानूनों को अपने अधिकार क्षेत्र में अपने हिसाब से लागू करने के लिए आज़ाद थे। कुछ मामलों में जाति के आधार पर ही एक ही अपराध के लिए अलग अलग व्यक्ति को अलग अलग सज़ा दी जाती थी। जैसे निचले मानी जाति माने जाने वाली जाति के अपराधी को ज़्यादा सज़ा दी जाती थी। औपनिवेशिक शासन के दौरान कानून पर आधारित व्यवस्था जैसे जैसे परिपक्व होती गई, जाति के आधार पर सज़ा देने में भेदभाव का भी का यह चलन भी खत्म होने लगा।
बहुत सारे लोग मानते हैं कि हमारे देश में कानून के शासन की शुरुआत अंग्रेज़ों ने की थी। इतिहासकारों में इस बात पर काफ़ी विवाद रहा है। इसके कई कारण हैं। एक कारण तो यह है कि औपनिवेशिक कानून मनमानेपन पर आधारित था। दूसरी वजह यह बताई जाती है कि ब्रिटिश सरकार ब्रिटिश भारत में कानूनी मामलों के विकास में भारतीय राष्ट्रवादियों ने एक अहम भूमिका निभाई थी। 1970 का राजद्रोह एक्ट अंग्रेजी शासन के मनमानेपन की मिसाल था। इस कानून में राजद्रोह की परिभाषा बहुत व्यापक थी। इसके मुताबिक अगर कोई भी व्यक्ति ब्रिटिश सरकार का विरोध या आलोचना करता था तो उसे मुकदमा चलाए बिना ही गिरफ्तार किया जा सकता था। भारतीय राष्ट्रवादी अंग्रेजों द्वारा सत्ता के इस मनमाने इस्तेमाल का विरोध और उसकी आलोचना करते थे। अपनी बातों को मनवाने के लिए उन्होंने संघर्ष शुरू कर दिया। यह समानता का संघर्ष था। उनके लिए कानून का मतलब ऐसे नियम नहीं थे जिनका पालना करना उनकी मजबूरी हो। वे कानून को उससे अलग ऐसी व्यवस्था के रूप में देखना चाहते थे जो न्याय के विचार पर आधारित हो। 19वीं सदी के आखिर तक भारत में कानूनी पेशा भी उभरने लगा था। कानूनी पेशे में लगे भारतीयों ने मांग की कि औपनिवेशिक अदालत में उन्हें सम्मान की नज़र से देखा जाए। ऐसे भारतीय कानून विशेषज्ञ अपने देश के लोगों के अधिकारों की हिफाजत के लिए कानून का इस्तेमाल करने लगे। भारतीय न्यायाधीश भी फैसले लेने में पहले से ज़्यादा भूमिका निभाने लगे। इस प्रकार औपनिवेशिक शासन के दौरान कानून के शासन में विकास क्रम में यहाँ के लोग भी कई तरह के अपना, कई तरह से अपना योगदान दे रहे थे। आइए अब हम बात करते हैं नए कानून किस तरह बनाए जाते हैं और ये कहाँ पर बनाए जाते हैं। कानून बनाने में संसद की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह प्रक्रिया कई तरह से आगे बढ़ती है। आमतौर पर सबसे पहले समाज में विभिन्न समूह की किसी खास कानून के लिए आवाज़ उठाते हैं। यह संसद की जिम्मेदारी है कि वह लोगों के सामने आ रही समस्याओं के प्रति संवेदनशील हो। आइए देखें कि घरेलू हिंसा का सवाल किस तरह संसद के सामने आया और घरेलू हिंसा की रोकथाम पर कानून बनने की प्रक्रिया क्या थी। जब परिवार का कोई पुरुष सदस्य, आमतौर पर पति, घर की किसी औरत, आमतौर पर पत्नी के साथ मारपीट करता है, उसे चोट पहुंचाता है या मारपीट अथवा चोट की धमकी देता है तो सामान्यतः इसे घरेलू हिंसा कहा जाता है। औरत को यह नुकसान शारीरिक मारपीट या भावात्मक शोषण के कारण पहुँच सकता है। यह शोषण मौखिक, यौन या फिर आर्थिक शोषण भी हो सकता है। घरेलू हिंसा कानून 2005 में महिलाओं की सुरक्षा की परिभाषा ने घरेलू शब्द की समझ को और अधिक व्यापक बना दिया है। अब ऐसी महिलाएँ भी घरेलू दायरे का हिस्सा मानी जाएगी जो हिस्सा, जो हिंसा करने वाले पुरुष के साथ एक ही मकान में रहती है या रह चुकी है।
नाउ अब हम बात करते हैं अलोकप्रिय और विवादास्पद कानून, यानी वो कानून जो ज़्यादा मशहूर नहीं है और विवादास्पद यानी जो ज़्यादातर विवाद में रह चुके हैं, उस तरह के हम कानून की बात करेंगे। आइए अब एक और स्थिति का पर विचार करें। कई बार संसद एक ऐसा कानून परिचित पारित कर देती है जो बेहद अलोकप्रिय साबित होता है। ऐसा कानून संवैधानिक रूप से वैध होने के कारण कानूनी कानूनन सही तो हो सकता है, फिर भी वह लोगों को रास नहीं आता क्योंकि उन्हें लगता है कि उसके पीछे नीयत सही नहीं थी। इसलिए लोग उसकी आलोचना कर सकते हैं, उसके खिलाफ जनसभाएं कर सकते हैं, अखबारों में लिख सकते हैं, टीवी चैनलों पर रिपोर्ट भेज सकते हैं। हमारे जैसे लोकतंत्र में आम नागरिक संसद द्वारा बनाए जाने वाले दमनकारी कानूनों के बारे में अपनी असहमति व्यक्त कर सकते हैं। जब बहुत सारे लोग यह मानने लगते हैं कि गलत कानून पारित हो रहा है पारित हो रहा है तो संसद के ऊपर भी उस कानून पर दोबारा विचार करने का दबाव पड़ता है। उदाहरण के लिए नगर पालिका की सीमाओं के भीतर जगह के इस्तेमाल से संबंधित विभिन्न नगर पालिका कानूनों में पटरी पर दुकान लगाने और फेरी लगाने को गैर कानूनी घोषित किया गया है। फेरी लगाने वाले और पटरी पर दुकान लगाने वाले वो होते हैं जो स्टेशन मास्टर के खिलाफ, यानी स्टेशन के जो रूल्स होते हैं उसके खिलाफ वहाँ पर अपनी गाड़ियों में सामान बेचते हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है कि सार्वजनिक स्थानों को साफ़ सुथरा और खुला रखने के लिए कुछ कानून ज़रूरी है, तभी लोग आसानी से फुटपाथों पर चल पाएंगे। लेकिन हम इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि पटरी वाले एवं फेरी वाले किसी भी बड़े शहर में रहने वाले लाखों लोगों को ज़रूरी चीज़ें और सेवाएं बहुत सस्ती कीमत पर और कुशलतापूर्वक पहुंचाते हैं। इससे उनकी रोज़ी रोटी भी चलती है। लिहाजा अगर कानून किसी एक समूह की हित हिमायत करता है और दूसरे समूह की उपेक्षा करता है तो उस पर विवाद खड़ा होगा और टकराव की स्थिति पैदा हो जाएगी। तो वही क्या कहलाएगा बेटा? विवादास्पद कानून कहलाएगा। जो लोग सोचते हैं कि संबंधित कानून सही नहीं है, वे इस मुद्दे पर फैसले के लिए अदालत की शरण में भी जा सकते हैं। यदि अदालत को ऐसा लगता है कि वह कानून संविधान के विरुद्ध है तो वह उसमें संशोधन कर सकती है या उसमें रद्द भी कर सकती है। हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नागरिक के रूप में हमारी भूमिका प्रतिनिधियों के चुनाव के साथ खत्म होती है। इसके बाद हम अखबारों और अन्य संचार माध्यमों के ज़रिए इस बात पर नज़र रखते हैं कि हमारे सांसद क्या कर रहे हैं। अगर हमें लगता है कि वे सही काम नहीं कर रहे हैं तो हमें उनकी आलोचना करते हैं। इस प्रकार हमें इस बात को सदा ध्यान में रखना चाहिए कि लोगों की जितनी हिस्सेदारी होगी और जितने उत्साह से वे जुड़ेंगे, उतना ही संसद को अपना काम सही ढंग से करने में मदद मिलेगी। सो स्टूडेंट्स, आज अपन ने बात करी कानून के बारे में, यानी कानून क्या होते हैं, किसके द्वारा बनाए जाते हैं, कहाँ पर ये लागू होते हैं और किसके द्वारा ये लागू किए जाते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। स्टूडेंट्स, मैं आपको एक बार और बता दूँ कि आप, आप अपनी बुक्स एट्थ क्लास के बुक्स खरीद लें, क्योंकि बुक्स मार्केट में आ चुकी है। आप एसएसटी के चैप्टर, सामाजिक विज्ञान के चैप्टर बिना बुक के नहीं पढ़ पाएंगे घर पे। आशा करता हूँ आप जल्द से जल्द अपनी बुक्स खरीद लेंगे। Thank you so much students.